नमस्कार, मेरा नाम है शेफ Harpal Singh Sokhi और मैं बनाने सिखा रहा हूँ आपको समर ड्रिंक्स। वैसे ये जो समर ड्रिंक है ना, मुझे याद है मेरे जो घर मतलब खड़गपुर में, मतलब जहाँ मैं रहता था बचपन से वहाँ रहा हूँ, और वहाँ पे एक पान दुकान थी, वहाँ पे ये masala Soda जो है ना बढ़िया बनता था। ऐसे तो ये सभी जगह बनता है, घर घर में बनता है। मैं इसे आपके लिए बनाना दिखा रहा हूँ कि कैसे masala Soda बनाया जाए। सबसे पहले यहाँ पे मेरे पास है शुगर सिरप, तो ये शुगर सिरप ले लिया, छः बड़े चम्मच शुगर सिरप। अच्छा, शुगर सिरप जैसे हम कहते हैं छः बड़े चम्मच, तो एक चीज़ का ध्यान रहे कि शुगर सिरप जो है उसकी स्ट्रेंथ के ऊपर होता है। अगर शुगर गाढ़ी है तो थोड़ा सा कम डालें पहले, और उसके बाद आप थोड़ा टेस्ट कर लें, उसके बाद ज़्यादा तो डल ही सकता है, लेकिन अगर ज़्यादा डल गया तो कम नहीं हो सकता, इसलिए उस चीज़ का ध्यान रखें। यहाँ पे एक नींबू का रस पूरा, ये नींबू का रस, और इसके साथ साथ आधा छोटा चम्मच काला नमक, ये डाल दिया काला नमक, और साथ ही साथ चाट masala, एक चम्मच चाट masala, छोटा चम्मच चाट masala, और थोड़ी सी काली मिरी कूटी हुई, मतलब एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिरी कूटी हुई। इन सबको लेके यहाँ ये देखिए बढ़िया तरीके से मिला लिया है। अब इस ग्लास में मैं डाल लूँगा बर्फ़, ढेर सारी बर्फ़। अच्छा, इसके साथ साथ एक काम करेंगे, मेरे पास है एक ऐसा बोल, अच्छा इसको लेके देसी तरीके से, वाह, इसे मिला लिया मैंने। अब बिल्कुल मज़ेदार तैयार। इसमें क्या करेंगे, ओहो हो, SODA देखिए कभी कभार ऐसे हो जाता है, लेकिन ये इसमें डाल लेते हैं SODA और इसे इस तरह से अच्छी तरह से मिला लें। साथ ही साथ घर पे सर्व करने तो पुदीना का पत्ता डालें। गर्मियों में ठंडी चीज़ें बहुत ही मज़ेदार होती है, इसे पिए, पेट के हाजमे के लिए भी अच्छा है। ऐसे ही बनाए जैसे मैंने बनाया masala Soda.